असलाम लेकुम फरी के जहां में खुशांदेद आज में चन मिंटों में तयार रहने वाली रेसिपी आपको बताती हूं यह है चाट मसाला जो यह मैंने सब भून के रख लिया है भूने साबुद धनिया एक चमच भर के लिया इसको मैंने भूना है साबुद लाल मिर्च है यह अंदाजे से एक छोड़ी प्याली मैंने ले लिया है और इसको भी भून लिया है काली मिर्ची को भी मैंने हलका सा भून लिया है और यह थोड़ी सी छोड़ी चमच यह मैंने लिया है लौंग है इसको भूना है और यह बड़ा चमच जीरा है इन सारी चीजों को मैंने तब बगून लिया है और एक छोड़ी चमच मैंने लिया है टाट्री एक बड़ा चमच मैंने लिया है किसी खटाई आम चुरजी से कहते हैं यह जो घर में इस्तेमाल होता है नमक वाइड नमक एक छोड़ी चमच मैंने यह लिया है और एक चमच मैंने लिया है काला नमक चले यह सब मैं तयार कर लिया है अब इसको मैं ग्लाइन करती हूँ अब जार विया है अब यह इसके तयार हो गया है अब यह इसके तयार हो गया है कितने से मसालों में कितना ज्यादा यह बना है और इसको आप अचार गोश या कड़ाई बनाते हैं उसमें डालें एक चमच बोटी मसाला लगाते हैं उसमें एक चमच डालें उसका जाय का आप बना के देखिएगा इतने मज़े का होता है अब आप लोग ज़रूर ट्राइब कीजिएगा चोटी सी रेसीपी है चर्मिंटों की घर में सारे मसाले मौझूद होते हैं आप इसको ट्राइब करें मुझे लाइक करें शेयर करें जब तक के लिए अल्लहाफिस फिर मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ